नमस्कार, मैं डॉक्टर संजीवनी शीतल टोंगसे संजीवन गर्भ संस्कार के इस युट्यूब चॅनेल में आप सभी का स्वागत करती हूँ। प्रेगनेंसी के दौरान गर्भवती के मन में सबसे बड़ी चिंता होती है, क्या उसकी डिलीवरी नॉर्मल होगी या सीजेरियन। नॉर्मल डिलीवरी या सीजेरियन यह गर्भवती का हेल्थ और बेबी की पोजीशन पर निर्भर करता है। स्पेशली नब्बे महीने में डिलीवरी का समय जैसे नज़दीक आ जाता है वैसे बेबी पोजीशन फिक्स कर लेता है। गर्भ में बच्चे की पोजीशन अलग-अलग होती है, जैसे कि vertex presentation, breech presentation, transverse position etcetera. चलिए आज हम जानेंगे इसमें से ही वर्टेक्स प्रेजेंटेशन के बारे में। वर्टेक्स पोजीशन क्या है? यदि आपका शिशु वर्टेक्स पोजीशन में है तो आपको उससे क्या लक्षण महसूस होते हैं, और हम जानेंगे कि क्या वर्टेक्स पोजीशन में कोई प्रॉब्लम बेबी को होती है, तथा वीडियो के अंत में हम देखेंगे कैसे शिशु को वर्टेक्स पोजीशन में लाया जाए। इन सभी सवालों के जवाब जानने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। आइए पहले समझते हैं क्या है वर्टेक्स पोजीशन। अक्सर देखा जाता है डिलीवरी के कुछ हफ्ते पहले यानी अप्रोक्सीमेटली 34 वीक्स तक बेबी का सर नीचे की स्थिति में आ जाता है, यानी सर नीचे और पैर ऊपर की तरफ होते हैं। इस पोजीशन को ही हेड डाउन या सेफेलिक पोजीशन भी कहा जाता है और यही पोजीशन यानी वर्टेक्स पोजीशन डिलीवरी के लिए सबसे अच्छी मानी जाती है। चलिए अब देखते हैं वर्टेक्स पोजीशन के कौन से प्रकार होते हैं। वर्टेक्स पोजीशन दो तरह की होती है, एक तो ऑसिप्यूट एंटेरियर और दूसरी ऑसिप्यूट पोस्टेरियर। ऑसिप्यूट एंटेरियर इसमें बच्चे का सर नीचे की तरफ और चेहरा व शरीर माँ की पीठ की तरफ होता है। यह पोजीशन सर्वोत्तम होती है नॉर्मल डिलीवरी के लिए। दूसरा टाइप है ऑसिपिटो पोस्टेरियर। इसमें भी बेबी का सर नीचे होता है लेकिन चेहरा माँ की पीठ की जगह पेट की तरफ होता है। इस पोजीशन में यदि बेबी है तो कभी भी डिलीवरी के टाइम पर बेबी खुद घूमकर ऑसिपिटो एंटेरियर पोजीशन में भी आ जाता है। अब हम जानते हैं वह कौन से लक्षण आपको दिखते हैं जिससे आप पता कर सकती है आपका शिशु वर्टेक्स पोजीशन में है। एक्चुअली शिशु के पोजीशन से जुड़े कोई भी लक्षण नहीं होते हैं, इसीलिए गर्भवती खुद शिशु की पोजीशन का पता नहीं लगा सकती। फिर कैसे पता करें आपके शिशु की पोजीशन? इसके लिए अल्ट्रासाउंड स्कैन बेस्ट ऑप्शन होता है। जैसे कि डिलीवरी का समय नज़दीक आता है, अल्ट्रासाउंड स्कैन यदि आपकी की जाती है तो बेबी की पोजीशन क्लियर समझ में आ जाती है।
दूसरा होता है गर्भावस्था के दौरान जब आप रेगुलर चेकअप के लिए जाती है तो डॉक्टर आपके पेट को छूकर जांच कर सकते हैं, जिससे भी पता चलता है कि बेबी की पोजीशन कौन सी है। लेकिन कुछ ऐसी कंडीशंस होती है जब बेबी वर्टेक्स पोजीशन में होने के बावजूद भी डिलीवरी के समय दिक्कतें आ सकती है। वह कौन-कौन सी दिक्कतें हो सकती है, जैसे कॉन्ट्रैक्शन धीरे-धीरे आ रहे हो या गर्भनाल शिशु के गले से लिपटी हो। चलिए आप जानते हैं बच्चे को वर्टेक्स पोजीशन में कैसे लाया जाए। बच्चे को वर्टेक्स पोजीशन में लाने के लिए कई एक्सरसाइज की सलाह आपके डॉक्टर आपको दे सकते हैं, जैसे कि वॉकिंग आपको सजेस्ट किया जाता है। बट इट डजेंट मीन यदि बेबी के पैर नीचे है और सर ऊपर है और आप वॉकिंग करती है तो बेबी का सर नीचे आएगा और पैर ऊपर जाएंगे। एक्सरसाइज या कुछ स्पेसिफिक व्यायाम आपको मदद कर सकते हैं बेबी का सर नीचे आने के लिए। दूसरा है external cephalic version. इसमें डॉक्टर माँ के पेट पर हाथों से दबाव देकर शिशु की स्थिति को ठीक करने की प्रक्रिया करते हैं। ज़्यादातर केसेस में डिलीवरी के पहले शिशु अपनी स्थिति को बदलते रहता है, लेकिन प्रसव शुरू होने के बाद वह जो अवस्था में होता है वैसे ही बाहर आता है। इन रेयर केसेस आखिरी के पलों में बच्चा वर्टेक्स पोजीशन से दूसरी पोजीशन में आ सकता है। तो यह थी सारी बातें शिशु के पोजीशन के बारे में। तो ध्यान रहे, आपकी नॉर्मल डिलीवरी यदि आप चाहती है तो आपके शिशु का हेड नीचे और पैर ऊपर के साइड में होना ज़रूरी है। नॉर्मल डिलीवरी के लिए खुद को और खुद के शरीर को तथा मन को तैयार आपको करना है। इसलिए आपको प्रॉपरली डाइट लेना है, वॉकिंग, प्राणायाम करने हैं, अच्छे से नींद लेनी है और साथ में करना है संजीवन गर्भ संस्कार का ऑनलाइन वर्कशॉप, जिसमें नॉर्मल डिलीवरी का जो फियर है उससे भी आप ओवरकम खुद कर सकती है और आनंद ले सकती है प्रेगनेंसी के हर क्षण का और एंजॉय कर सकती है अपने लेबर पेन को भी, तथा आप आपके शिशु को बना सकती है सुंदर, सुदृढ़, तेजस्वी और सद्गुणों से परिपूर्ण। इसके लिए मैंने डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दी है वहां पे क्लिक करना है और ज्वाइन करना है संजीवन गर्भ संस्कार का ऑनलाइन वर्कशॉप। तो हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, एंजॉय कीजिए प्रेगनेंसी का हर क्षण संजीवन गर्भ संस्कार के साथ। धन्यवाद।